हर हर महादेव दोस्तों आप से भी का एक बार फी स्वागत करते हैं अपने एस वीडियो में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप सपने में रत्री में आप सिवलिंग के दर्शन करते हैं हैं कि आतप किया है या उसकी पूजा अर्च ना की है या आपने एक से अधिक सिवलिंग देखे हैं तो भगवान संक्र हमें कंसा संकेत देना चाहँ रहे हैं कंसा इसका सौपन का फ्र्राप्त होगा हम कंसा कारें और कंसा कारे ना करें हमारे लिए आने वाला भवी से कैसा रहेगा तो हम इस वीडियो में सभी प्रकार के जानकारी देने वाले हैं तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यार करें क्योंकि हम सटीक और अच्छी से चाट करते हैं वीडियो को अगर आप सपने में भगवान के सिवलिंग रूप को देखते हैं क्योंकि सिवलिंग भगवान संकर का ही रूप होता है इसलिए सिवलिंग के दर्शन करना आपके लिए भगवान संकर के दर्शन करने के बराबर होता है जब ही आपको सपने में नाव के दर्शन करेंगे नए नए सुप समाचार फ्राप्त करेंगे और जो कारी करेंगे उसमें आपको काफी अधिकलाब होगा और सपने में सिवलिंग देखने का हर्थ होता है आप जो भी पूजा अर्चना सिवलिंग करते हैं या भगवान संकर से जो आप इच्छा रखते हैं उसके पूर होने का समय आ चुका है आपकी मनों कामना पूर होगी आपकी इच्छाएं पूर होगी तो यह एक दूरलफ सप पर बरस रही है इस समय आप एसे जटिल से जटिल कठिन से कठिन कारें जिसमें आपको निश्ची सफलता प्राप्त होगी और आपको अपारधन संपदा प्राप्त होने वाली है इसलिए आप पुद्धी विबेग से इस्तेमाल करके आप अपने कठिन से कठिन कारें को प्राप्त होता है बैठे बिठाए कोई भी फल प्राप्त नहीं होता है तो नमस्कार हर हर महादेव दोस्तों